चीन ने फिर चली चाल दोकलाम पर ड्रागन का भारत को धोका दोकलाम में चीन ने शुरू किया सडक निर्मार भारत चीन में बढ़ सकता है तनाव दोकलाम विवाद अभी ठीक से खत्म भी नहीं हुआ था कि ड्रागन ने फिर अपनी चाल चली है दोकलाम में कूटनितिक हार के बाद चीन फिर चाल बाजियां दिखा रहा है दोकलाम विवाद खत्म करने के एवज में चीन ने जिस सड़क के निर्माड का काम रोग दिया था उसे फिर शुरू कर दिया है यही नहीं ड्रागन ने सड़क निर्माड वाली जगा पर अपने 500 सैनेक भी तैनाद किये हैं चीन की इस हरकत के बाद माना जा रहा है कि भारत चीन के बीच फिर तनाव बढ़ सकता है अभी कुछी दिनों पहली की ही बात है जब भारत और चीन के बीच इस छेत्र में सड़क बनाने को लेकर 73 दिन तक तनाव चला था इस दोरान चीन बार-बार भारत को युद्ध की धंकी देता रहा तो भारत ने चीन की धंकियों का माकूल जवाब देते हुए कहा कि चीन भारत को कमजोर देश समझने की भूल ना करे सूत्र के मताबिक चीन जोकलाम में धीरे-धीरे अपने सैनिकों की संख्या बढ़ा रहा है जिससे छेत्र में स्थिती बिगड़ सकती है अगर चीन अपने सैनिकों को डोकलाम से नहीं हटाता है तो भारत जोकलाम में अपने सैनिक वापस तैनात कर सकता है अगर ऐसा हुआ तो ये दोनों देशों के बीच तनाव बढ़ाने वाला कदम होगा NMF News के रिपोर्ट